Hello student, स्वागत है आप सभी का BioRoots में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं ह्यूमन ब्लड ग्रुप का topic. With this hope that you all are doing well in your study. आओ शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो लेक्चर। Now देखो, अगर हम बात करें ब्लड ग्रुप की, तो एक ब्लड ग्रुप को पहचानने के लिए हमने उनचास से भी ज़्यादा, या आप एग्जैक्टली उनचास सिस्टम हम मान के चलो, हमने उनचास सिस्टम्स इवॉल्व कर लिए हैं कि हम किस तरह से एक ब्लड ग्रुप को पहचानें। कोई भी ब्लड सैंपल अगर हमारे पास हो, हम उनमें से कई फैक्टर्स को चेक करके कह सकते हैं कि आपका ब्लड ग्रुप किस तरह का है। लेकिन हमें इनमें से केवल दो इंपॉर्टेंट वाले पढ़ने हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा कॉमन है। एक है आपका A B O blood grouping और दूसरा है R H factor. A B O blood grouping ये बताता है कि आपका ब्लड ए होगा, बी होगा, ए बी होगा या ओ होगा, और आर एच फैक्टर ये बताता है कि आपका ब्लड पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, जो कि आपने सुना होगा कि ओ पॉजिटिव है, ए ओ नेगेटिव है, ए पॉजिटिव है, ए नेगेटिव, इस तरीके की चीज़ें। तो A B O blood grouping वाला सिस्टम ये बताएगा कि ब्लड ग्रुप ए है, बी है, ए बी है या ओ है, और आर एच फैक्टर की मदद से ये पता लगेगा कि ए या बी या ए बी या ओ पॉजिटिव है या नेगेटिव है। आज हम शुरू कर रहे हैं A B O blood grouping. Next lecture में हम जानेंगे आर एच फैक्टर को। तो देखो, अगर हम एक A B O blood group को पहचानना चाहते हैं तो हमें बहुत ही सिंपल काम करना है। एक आरबीसी लेनी है। इस आरबीसी का जो सरफेस है उसके सरफेस को चेक करना है। होता क्या है, आरबीसी के एक सरफेस पे जब हम चेक करते हैं माइक्रोस्कोप के अंदर तो कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर का बना हुआ एक स्ट्रक्चर दिखाई देता है। उस स्ट्रक्चर के डिजाइन को देखना है। अगर वो डिजाइन इस तरह से दिखेगा, देखो ऐसे ट्रायंगुलर ट्रायंगुलर, तो हम कहेंगे आपका ब्लड कौन सा है, ए वाला। और ये जो डिजाइन है ना, ये बना किसका है, कार्बोहाइड्रेट का। कार्बोहाइड्रेट में पर्टिकुलरली ओलिगोसैकेराइड, जो कि आपने बायोमोलिक्यूल में पढ़ रखा है ओलिगोसैकेराइड, तो ओलिगोसैकेराइड का ये स्ट्रक्चर बना है। इसको हमने एक डिफरेंट नाम दिया है जिसका मतलब होगा एंटीजन, यानी कि इस शुगर के ऊपर ये जो स्ट्रक्चर, जो शुगर इस आरबीसी के ऊपर ये जो स्ट्रक्चर बना है शुगर का, उसे हम क्या बोलते हुए चलेंगे, एंटीजन। तो अगर एक आरबीसी पे ऐसे ट्रायंगुलर शेप में एंटीजन दिखाई दे तो हम कहेंगे आपका ब्लड ए है। अगर एंटीजन आपको ऐसे सेमी सर्कल शेप में दिखाई दे तो हम कहेंगे आपका एंटीजन बी है। अगर आपको दोनों एक साथ एक ही आरबीसी पे दिखें तो कहेंगे ब्लड ग्रुप ए बी है। अगर दोनों में से कोई सा भी ना हो तो क्या बोलेंगे, ब्लड ग्रुप ओ है। यानी कि ये बहुत सिंपल है। हो सकता है आपको लगे बहुत ज्यादा मुश्किल टॉपिक है, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल इजी टॉपिक है। बस आरबीसी पे देखना है, वैसा दिखे तो ए, ऐसा दिखे तो बी, दोनों एक साथ आए तो ए बी, दोनों में से कोई सा भी ना दिखे सरफेस पे तो ओ।
नाउ इसके अलावा आपकी एक ब्लड ग्रुप में अगर किसी दूसरा ब्लड को डाला जाए, मान लेते हैं मेरा ब्लड ए है और अगर कोई दूसरा ब्लड उसके अंदर मिक्स किया जाए तो क्या मेरी बॉडी एक्सेप्ट करेगी? तो जवाब है नहीं एक्सेप्ट करेगी, बॉडी रेजिस्ट करेगी, क्योंकि दूसरा ब्लड भले ही ह्यूमन का हो या किसी एनिमल का हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। बात यह है कि वो मेरी बॉडी के लिए फॉरेन पार्टिकल का काम करेगा और अगर वो मेरी बॉडी के लिए फॉरेन पार्टिकल है तो मेरी बॉडी उसको रेजिस्ट करेगी, रोकेगी, बंद कर देना चाहेगी। तो बंद करने के लिए, आइसोलेट करने के लिए मुझे कुछ सोल्जर्स चाहिए। सोल्जर्स को हम हमेशा क्या बोलते आए हैं? एंटीबॉडीज। तो बिल्कुल सही, हमारे ब्लड ग्रुप के साथ में हमारे पास एक चीज और होती है जिसे हम कहते हैं एंटीबॉडी। blood group R B C के सरफेस पे पता लगाया जाता है और जो एंटीबॉडी होती है वो हमारे PLASMA के अंदर हमेशा डिसॉल्व होकर रहती है। अगर मेरा ब्लड ग्रुप मान लिया जाए अगर ए है तो मेरी बॉडी ए वाले ब्लड ग्रुप को रेजिस्ट नहीं करना चाहती, इसीलिए मेरी एंटीबॉडी का जो डिजाइन बनेगा, जो स्ट्रक्चर बनेगा, वो ऐसा बनेगा कि वो बी वाले को लॉक कर दे, क्योंकि बी ही वाला है जो मेरे लिए फॉरेन पार्टिकल आएगा, तो बी वाले को लॉक कर दे। तो देखो ए वाले की बॉडी के अंदर जो एंटीबॉडी है वो किसको रोकने के लिए बनी? बी वाले को रोकने के लिए। तो ब्लड ग्रुप ए, तो एंटीबॉडी कौन सी होगी? बी वाली। कैसे रोकेगी इसको? तो देखो सारी एंटीबॉडी पहले समझ लो वाई शेप में ही होती हैं। इन वाई शेप के जो टर्मिनल एंड हैं इसमें देखो आपको सेमी सर्कल दिख रहा होगा तीनों हिस्सों में, और इस बी में भी सेमी सर्कल है। तो होना क्या है, ये सेमी सर्कल वाला हिस्सा इसके साथ में ऐसे आके जुड़ जाएगा। अगर ये एक ए ब्लड ग्रुप वाली बॉडी के अंदर जाएगा तो ए बॉडी के अंदर जो बी वाली एंटीबॉडीज हैं वो बी वाली एंटीबॉडी इसको चारों तरफ से क्या कर देंगी, ब्लॉक कर देंगी और ब्लड की क्लॉटिंग करा देंगी। तो इसे हम कहेंगे ब्लड क्लॉट हो गया और ब्लड मैच नहीं हो रहा, या फिर बॉडी ने क्या कर दिया, ब्लड को रिजेक्ट कर दिया। तो यही वो चीज है। नाउ ऐसे ही अगर बी वाली बॉडी में आओ तो बी वाली बॉडी बी वाले ब्लड को एक्सेप्ट करना चाहती है, वो ए को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती है। तो उसके पास जो ब्लड में एंटीबॉडी होगी जो उसके PLASMA में, वो ए को रोकने के लिए बनी है, इसलिए उसकी एंटीबॉडी कहलाएगी ए एंटीबॉडी। ये भी सेम वैसे ही वर्क करती है जैसे बी वाले ने वर्क किया। तो ये क्या करेगी, इसकी एंटीबॉडी इस तरीके से डिजाइन है कि वो इस ए के साथ में अटैच हो सकती है। उसका आप डिजाइन देखो, ये देखो दिखा रखा है ना, सेमी ट्रायंगुलर, ये भी है इस तरीके का शेप। तो इसके अंदर कौन सी एंटीबॉडी काम कर जाएगी, ए। तो ए वाला ब्लड बी को रोकना चाहता है इसीलिए बी एंटीबॉडी है, बी वाला ब्लड ए को रोकना चाहता है इसीलिए उसके पास ए एंटीबॉडी है। अगर हम बात करते हैं एक ए बी ब्लड की, तो देखो अगर इसने ए वाली एंटीबॉडी यानी ए के पास जो एंटीबॉडी थी, अगर बी वाली एंटीबॉडी को रखा तो भी इसके पास बी वाले सरफेस पे एंटीजन तो है ही, इसकी अपनी एंटीबॉडी इसके अपने आरबीसी के साथ जुड़ जाएगी, इसीलिए बी वाले को भी अलाउ नहीं करेगा और ए वाले को भी अलाउ नहीं कर सकता क्योंकि ए वाला भी स्ट्रक्चर है। तो दरअसल अगर इसने कोई सी भी एंटीबॉडी अपने PLASMA में रखी तो दूसरे की पहचान से पहले ये इसी को ब्लॉक कर देगी, इसीलिए ए बी ब्लड ग्रुप के पास में किसी भी तरह की एंटीबॉडी नहीं होती। क्लियर हो रही है ये बात आपको? बात करें O B O O blood group की, तो ओ ब्लड ग्रुप एक ऐसा ब्लड ग्रुप है जिसके सरफेस पे कोई एंटीजन नहीं है, एंटीजन एग्जिस्ट नहीं करता, नो एंटीजन। अगर एंटीजन है ही नहीं तो फिर दूसरी बॉडी में अगर इसको डाला जाए तो आप बताओ वो इसको रोकेंगे कैसे? क्योंकि रोकने का सिस्टम क्या था, उनकी एंटीबॉडीज के उनकी एंटीजन के ऊपर अपनी एंटीबॉडीज को चिपका देना। इसके ऊपर क्या नहीं है, कोई एंटीजन नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में ओ वाला ए बी को ब्लड देगा, कोई रोकने वाला नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ए बी वाला ब्लड एक्सेप्ट कर लेगा। ऐसे ही ओ वाला बी को ब्लड दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, और ओ वाला अगर ए को ब्लड दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर किसी भी तरीके का कोई एंटीजन नहीं है। एंटीजन को हथियार मान लो, अगर कोई हथियार नहीं है, जिस मर्जी के घर में जाओ कोई मना नहीं करेगा, आराम से मोस्ट welcome. Clear हो रही है बात? तो क्योंकि ओ वाला ओ वाले को तो दे ही सकता है और बाकी सभी को दे सकता है, यानी कि चारों ब्लड को दे सकता है, तो यहां पे हम मानेंगे कि ओ ब्लड ग्रुप दरअसल यूनिवर्सल डोनर है। एक्सेप्ट हो रही है बात आपको? और अब अगर आप ए बी वाले को देखो तो देखो ओ वाले से ले ही सकता है, और अगर कोई ए बी वाला हो तो वो तो दे ही सकता है क्योंकि वो तो अपना ही ब्लड है। अब क्योंकि इसके पास तो एंटीबॉडी है ही नहीं, तो चाहे बी वाला इसको ब्लड दे दे और चाहे ए वाला इसको अपना ब्लड दे दे, ये किसी को रेजिस्ट ही नहीं कर सकता। तो देखो ए बी वाला ओ से भी ले रहा है, ए बी से भी ले रहा है, बी से भी ले रहा है, ए से भी ले रहा है, तो इसका मतलब इसने सबसे ब्लड लिया, इसीलिए ये क्या हो गया, ये हो गया यूनिवर्सल रेसिपिएंट। वहीं पर अगर हम बात करें बी वाले की, तो देखो एक तो अपना बी से ले लेगा, लेकिन ए को अलाउ नहीं करेगा क्योंकि ए आया तो रोक देगा। अगर ए बी आया तो ए बी में भी ए वाले हिस्से को रोकना है तो ए बी भी अलाउड नहीं करेगा। तो बी में सिर्फ बी वाला आ सकता है और ओ वाला तो खैर मोस्ट welcome है ही, है ना। तो बी वाले दो से ब्लड लेगा, बी से और ओ से, एंड सेम ए वाला भी एक ए से ब्लड लेगा और एक ओ से ब्लड लेगा। I hope ये आपको समझ आया होगा। बहुत ही सिंपल और छोटा सा VIDEO LECTURE था। विद this hope कि आपको ये समझ आया है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप नेक्स्ट लेक्चर को जरूर देखेंगे जो कि आर एच फैक्टर पे बेस होने वाला है। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो नीचे दी गई जो ईमेल आईडी है इस पे अपने आप जो डाउट है, जो क्वेश्चन है मुझे मेल कर दो, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको मैं वहां पे रिप्लाई कर दूं। और आप टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है उस पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके उसको चैनल को ज्वाइन कर लो, ताकि नेक्स्ट फ्यूचर में जो वीडियोज आएंगी उसको आपको आप वीडियो आने से पहले से ही आपको एक तरीके से अपडेट मिल जाए। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल स्टे ट्यून्ड, जय हिंद।